दोस्तों नमस्कार, स्वागत है इस समय की एक ब्रेकिंग न्यूज़, बड़ी खबर लेकर आए हैं। एक बार फिर से पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक का एक बयान सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। दोस्तों बताते चलें, राजनाथ सिंह पर सत्यपाल मलिक का बड़ा बयान निकल के आया है। जी हां दोस्तों, राजनाथ सिंह हैं प्रधानमंत्री पद के सीरियस उम्मीदवार। सत्यपाल मलिक का बड़ा बयान पीएम मोदी पर एक बार फिर से बोला है हमला। आपको दोस्तों बताते चलें, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को प्रधानमंत्री पद का प्रबल उम्मीदवार उन्होंने बताया है। उन्होंने कहा कि अगर उनके भाग्य में है तो वह प्रधानमंत्री जरूर बनेंगे और सत्ता में परिवर्तन होगा। मलिक ने यह भी कहा कि उन्होंने पुलवामा आतंकी हमले का मुद्दा इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना के दिन भी उठाया था और बाद में भी उठाते रहे हैं। उन्होंने कहा कि इसी तरह किसानों का मुद्दा भी उन्होंने समय-समय पर उठाया है। बता दें कि मलिक ने हाल ही में एक इंटरव्यू में पुलवामा हमले के बारे में कहा था कि यह केंद्र सरकार की विफलता थी। और वहीं अब रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को लेकर पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक का बड़ा बयान निकल के आया है और सीधे तौर पर कहें तो पीएम मोदी ही उनके निशाने पर रहे। दोस्तों, क्या आप लोग पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक की बातों के समर्थन में हैं? अगर दोस्तों समर्थन में हैं तो कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके जरूर लिखिएगा हाँ या ना में अपनी राय, और वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा। दोस्तों आप सभी का धन्यवाद।